राधे राधे दोस्तों, दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों, मनुस्य के जीवन में दुख और सुख आता जाता रहता है मनुस्य के जीवन में ग्रहों की चाल के अनुशार, सुखों की फ्राप्ति होती है वहीं कई प्रिकार के संगटों और कई प्रिकार के समस्याओं का सामना भी मनुस्त के जीवन में करना पड़ता है ऐसे में जब मनुस्त की चांदी ही चांदी होनी होती है तो भगवान उसे कोई न कोई संकेत जरूर दे दे है मित्रों आपको बताना चाहेंगे कि अब भगवान स्रीहरे विस्नुजी की क्रिपा से आपके जीवन में बहुत बड़ा चमतकार होनी वारा है बखवान सरहरे विष्णूजी के किरिपाथे आपके जीवन के समस्थ प्रकार के समस्चाओं से आपको छुपकारा मिलने वाला है मित्रों आपको बताएंगे आपका करियर कैसा रहेगा, व्यवपार कैसा रहेगा, व्यवसाई कैसा रहेगा, लवलाइप, स्वास्त और दैनित दिंचरिया कैसी रहेगी आपको किस प्रकार से बड़ी कुछ कवरे मिल सकती हैं किस प्रकार से धन दौलत में बढ़ोत्री हो सकती हैं कारे व्यविसाई व्यपार में आपका पोद्वनती किस प्रकार से हो सकता है प्रभुमुत्रों प्रभुजी की कृपा से आपके जीवन में इस समय ग्रहों का सुब फलों की फ्राप्ति होने का समय आ चुका है ऐसे में ग्रह जब सुब फलों की फ्राप्ति करवाते हैं तो आपको किसी न किसी प्रिकार से सुब समाचारों की फ्राप्ति होती है ऐसे में आपको बताना चाहेंगे कि आपका कैसा रहने वाला है आज का दिन उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब अवस्य कर ले ताकि रोजाना रासी फल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बहतर बना सके बत्रों आपके लिए आज का दिन बहुती सुब और अच्छा रहने वाला है वैवसाय में नए उत्तरदायित पो मिल सकते हैं बैपारियों को बैपार वैवसाय में पद्दूनदी मिल सकती हैं परिवार का सहयोग मिलेगा सभी लोगों के साथ बैट कर बात चित करते हुए नजर आने वाले हैं आपको अपनी बातों को रखते समय वानी पेर मदूरता बनाए रखने की जरूरत होंगे कारुबार के शित्र में व्रदी होंगे और आप किसी नए कारी को करने का योजना बना सकते हैं बत्रों धन की देवी माता लक्ष्वी जी आप लोगों बर काफी महरपान होंगी धन की देवी माता लट्वी जी की कृपा से कारिशत्र में आपके सभी बिगड़े कारिव पनेगे धन के चित्र में बढुत्री होंगी और आपके साधेधारी भी आपका सही योग मिलने वाला है नोकरी कर रहे जात्कों को नोकरी में दिये गए कारियों को समय से पूरा करने का मुका भी मिलेगा अगर आप नोकरी पेसे वाले हैं तो आपके सैलरी में वढ़ोत्री हो सकती है पद में पदोनत्ती हो सकता है कारिश्यत्र में आपकी सफलता से आपके प्रती लोगों के इर्षिया भावना हो सकती है जो दुस्मन सोय हुए थे उन दस्मनों को जागने का मुका मिल सकता है क्यूकि आपके पदनती हो रही है इसलिए आप दुस्मनों से साथ धान रहे आपके मिठी बानी बोलने के कारण आप मधुर चाल की वज़े से और ग्रहों में होने वाले फ्रिवर्टनों के वज़े से आपके सभी कारिश दफल होंगे आपको अपने माता फिता कभरपूर सहयोग प्राब्त होने वाला है आप अपने मन की बातों को किसी महत्पून व्यक्ति के साथ साधा कर सकते हैं भाई वहनों का फ्यार मिलेगा और बित्रों आज के दिन विद्यार्थियों को कुछ विश्यों में काफी जागुरूपता मिल सकते हैं कारे शत्र को लेकर भी आपके सभी कारे सफल होंगे और कल का दिन भी आपके लिए मिला जुला रहेगा साधी सुदा लोगों के जीवन में काफी जादा खुशियां दिखने वाली हैं और किसी अन्य व्यक्ति की दखल अंदादी आपके जीवन साथी के साथ आपके कहा सुनी करा सकती हैं इसलिए और फिर ये गलत समंदो के चकर में आप न पड़े जो आपके लिए प्रमोशन का समय उत्तम रहेगा कुम्बरासी के जादकों को बताना चाहेंगे कि आप लोगों के लिए आज का दिन काफी सुबरही का रुके विधन का आगवन हो सकता है लेकिन आपको सेहत का दिहान रखना होगा क्योंकि आपका सेहत आपके लिए थोड़ी सी मुश्किले उत्पन न कर सकता है आपको बताना चाहेंगे कि जो लोग आव विवाहित हैं आव विवाहितों को विवाह के बहत्रिन फ्रस्ताव फ्राप्तों होने वाले हैं विवाह करने के योगे लड़के और लड़कियों को काफी सुन्दर और मदुर कारी करने का मोका मिलेगा आपके रिष्टेदारों के साथ आपके चर्चे होंगे और आपके चर्चों की वज़ा से आपका विवाह तै होगा घर से निकलते समय अगर आप घर से किसी महत्पूर्ण कारिक को करने जा रहे हैं तो घर से निकलते समय वरिष्ट सदस्यों का पैर शुकर आस्रिबाद ले लें तो आपके सभी कारिफ पूरे होंगे विद्यार्थी इधर उधर ध्यान न देकर पढ़ाई के प्रती जागरुक बने रहें घर में नए महमान का आगमन हो सकता है मित्रों अगर आपके घर में कोई पेट से हैं तो उनका अभी काफी जाद अच्छा सुब समाचारों की प्राप्ती होने वाली है मित्रों आप किसी नए कारी को करने के लिए प्रोचाहित होंगे नए कारी भी करेंगे और समाज की भलाई के लिए कारी करने का मोका भी फ्राप्त होनी वाला है नोकरी कर रहे हैं लोगों को काफी बड़ी खुशकवरी की फ्राप्ती होंगे कारिश्यत्र में आपके सफलताएं 72 रही लोग आपके साथ मिलना चाहेंगे बाते करना चाहेंगे और आपके तारीफे करेंगे अगर आप सिंगल हैं तो आपके लिए खुशकवरी है क्योंकि आज आपको प्यार हो जाएगा एक दिल्चस्व वैक्ती आपके जीवन में प्रवेस करेगा जो आपको वैक्तिकत रूप से बदल देगा और आपका सुख में विर्धी करवाईगा आर सरजनक रूप से आपका प्रेमी बनने वाला है दोस्तों के साथ आप काफ़ी जादा करियर कुले कर सजगर होगे आफिस में सिनियर के साथ आपका लगन साल लगन कारे करनी की लगन आपकी प्रदसन की नई उमीदे जगा सकता है आपका प्रदसन किसी नए प्रोजेक्ट को बनाने में सफल हो सकता है पैसे की कमी आधि खल सकती है मत्रों सुभा सुभा कोई ऐसी बड़ी खुशकवरी की फ्राप्ती होंगी जिनको सुनकर आप काफ़ी प्रभावित होंगे मिले जुले कारे को करने से आपको परसंता की फ्राप्ती होंगे आपके सभी बिगड़े कारे भी बनने वाले हैं मत्रों आपको बताना चाहेंगे कि आज के दिन आप मिले जुले प्रिनामों के फ्राप्ति करें और कोशिच करें सभी को जोड़े रखने की जिसमें कि आप अबस से काम्याब होंगे आप दूसरों के साथ समझोता करणे से बचें अगर आप औव विबाहित हैं तो आपको इस समय अपने करियर और अपने इज़त को भचाने की विचेश ध्यान रखने होंगे क्योंकि हलका सा गलत कदम आपके जीवन में प्रिसानी को उत्पन्न कर सकता है आपको किसी नए काम के सुरुआत करने का बहतर मुका मिलेगा क्योंकि उसमें आपको भागे का पूरा सा योग मिलने वाला है आप किसी नए वहान के खरदारी करने की एक्छा जाता सकते हैं आपका कोई पूराना लेन देन आपको लंबे समय से प्रिसान कर रहा था तो वो भी आपका दूर होगा आपके रुके फे पैसे भी लेंगे नित्रों करियर के छेतर में आपको बड़ी सफलता की फ्राब्ती होगी जो लोग आपसे जलते हैं जो लोग आपसे इर्शिया करते हैं उन लोगों के जीवन में भी इस समय काविवदलाव होगा और वे आपके प्रती सजग रहेंगे आपका दिन आज उन्नती दिलवानी फाला रहेगा इसलिए आप संतान के स्वास्त के प्रती सचेत रहें क्योंकि आपके संतान का हलका सा स्वास्त खराब हो सकता है जिनकी वज़े से आपको थोड़ी सिमन में बेचे नहीं हो सकती हैं परन्तु इस्वर पर भरुशा रखें राधारानी आपके समस्त समस्याओं का समधान कर देगी और आप कामकाजो को करने के लिए सूची बद्ध कारी करने की कुशस करें आप जो भी कारी करना चाते हैं आप सूची बना कर रख लें सेहत को लेकर सावधान रहें अगर आपका सेहत थोड़ा सा भी खराब दिख रहा है तो आप उसे नजर अंदाज बिलकुल ना करें आप इस समय जो भी कारी करें बहत्रिन तरीकों से करने की अवस्य कोसित करें कारी शेत्र को लेकर लेकर लिएगे आपके सफी पैसले सफल होनी वाले हैं जो लोग इस समय नोकरी व्यविसाय को करने को लेकर बड़ी उमीदे लगा रहे हैं उन लोगों को भी इस समय काफी अच्छा खुसकवरी की प्राप्ती होंगी कारिशेतर में भी आपके सभी सपने साकार होने वाले हैं वित्रों संतान से जुड़ी आपको बड़ी खुसकवरी किसी भी वैवसाय को लेकर मिल सकता है आज के दिन साज़ेदारी में वैवसाय कर रहे हैं लोगों के लिए इस समय थोड़ा सा कमजोर वातावरण रह सकता है आप उमीद से ज़्यादा भरोसा किसी पर ना करें पारिवारी रिष्टे मजबूत होंगे और ग्रिहस्ते जीवन में चल रही समस्याओं से आपको छुटकारा मिलेगा आपके जरूरी कारे साबधाने से पूरे होंगे आपका आत्म विश्वास बढ़ने से आपके मन में परसंता बनी रहेगी सरकारी नोकरी के तयारी कर रहे हैं लोगों को आज कोई खुशकवरी सुनने को मिल सकती हैं आपका रिजल्ट आ सकता है या आपके बिगड़ी विकारी बन सकते हैं जो विद्यार्थी विदेश जाकर सिक्षा गरन करने की सोच रहे हैं, उन्हें भी आज कोई बड़ा ओफर मिल सकता है, जिनकी वज़ा से आपको विदेश जाने का सपना, नोकरी पाने का सपना पूरा हो सकता है, आज की दिन आपके द्वारा किया गया मेहनत, आपके भविस में आपको सफलता दिलवानी वाला होगा, आप कारिशत्र में कामों को पूरा करने, पूरी मेहनत और इमंदारी से कर सकोगे, तभी आप तरक्की कर सकोगे, इसलिए कारों के फ्रति आप सजग रहें, सावधान रहें, किसी के साथ भी आप कोई छलकपट करने की विल्कुल कोजिज ना करें, आप अपने कुछ पूरानी गलतियों से सबक सीख सकते हैं, और कुछ विरोधियों पर आप हावी हो सकते हैं, या अगर आप पिछली गलतियों से सबक न सीखोगे, तो आपके जो विरोधि हैं, वही आप पर हावी हो सकते हैं, राधलिदिक छेत्रों से क और दो नहीं आट, नहीं आट, और भाली हो, नहीं आट, आट, प्राइब।